हेलो फ्रेंड्स, welcome. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो देखिए, आज लेकर आए हैं साबूदाने की खिचड़ी, एकदम से खिली खिली। तो ये देखिए, इसके लिए साबूदाने ले लिए हैं और साबूदाने मैंने पहले ही गला दिए थे, गला कर ही रखे साबूदाने मैंने। और उसके बाद मूंगफली के दाने, मूंगफली को दाने को भी मैंने सेक लिया है। सेकने के बाद में इस तरीके से छिलके हटाकर इसे दाल टाइप में कर लिया है। और यहाँ पे हरी मिर्ची ले ली है, आलू कट कर लिए हैं। और fariyal मैं थोड़ा ज़्यादा ही बना रही हूँ क्योंकि चार पाँच जनों का उपवास है, तो उसके हिसाब से बना रही हूँ। तो मैंने तेल रख दिया है, तेल हमारा गर्म हो गया। उसके बाद जीरा डाल दिया है। फिर जीरा डालने के बाद में हरी मिर्ची डाल दी है और उसके बाद फिर आलू डाल दिए। बिल्कुल सिंपल तरीके से ये fariyal बनाएंगे और एकदम से खिला खिला बनकर तैयार होगा और बिल्कुल सिंपल तरीके से बनता है ये। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आलू डालने के बाद में मैं यहाँ पे सेंधा नमक डाल रही हूँ। तो नमक हम हमारे स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। तो ये सेंधा नमक डाल दिया मैंने और उसके बाद थाली ढक देंगे ताकि ये जो आलू है ना, ये अच्छे से पक जाए। तो चलिए थाली हटा कर देख लेते हैं एक बार। तो ये आलू हमारे पक गए हैं और आलू पकने के बाद में अब डालेंगे इसके अंदर साबूदाने। तो ये साबूदाने डाल दिए मैंने और साबूदाने देखिए कितना अच्छे से गल गया था ना, एकदम से फूल गए हैं साबूदाने। तो बस ये साबूदाने डालने के बाद में मूंगफली के दाने डाल देंगे अब। और मूंगफली के दाने डालने के बाद में फिर इसे हम चला लेंगे। तो ये सारे ही मूंगफली के दाने डाल दिए मैंने यहाँ पे और चला दिया है इसे। और उसके बाद फिर डाला है इसके अंदर हमने लाल मिर्ची का पाउडर। तो फ्रेंड्स, हरी मिर्ची डाली है ना, तो लाल मिर्ची हम थोड़ी सी कम डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो fariyal हमारा बहुत ज़्यादा तीखा हो जाएगा। तो ये देखिए, मैंने एक चम्मच लाल मिर्ची डाली है और उसको चलाने के बाद में काली मिर्ची डाल देंगे अब। तो ये काली मिर्ची का पाउडर डाल रही हूँ। और फ्रेंड्स, ज़्यादा मसाले कुछ भी नहीं डालेंगे क्योंकि व्रत के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे। नवरात्रि चल रही है अभी, तो व्रत के लिए हम ये fariyal बना रहे हैं। तो ये देखिए, सिर्फ मैंने यही चीज़ें डाली है। उसके बाद ये सारी मिर्ची वगैरह सब अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद में थोड़ा सा इसके ऊपर हरा धनिया डाल देंगे और fariyal हमारा बनके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। तो थी ना एकदम simple recipe और अभी व्रत में हम ये बनाकर खा सकते हैं। तो ये देखिए, हरा धनिया डालने के बाद में चलिए निकाल लेते हैं अब एक बर्तन में। fariyal बनके हमारा तैयार है। और इसे खाने के लिए आप नींबू डाल सकते हैं, छाछ डाल सकते हैं, दही डाल सकते हैं, आपको जिसके साथ इसे पसंद करते हो वो आप डाल सकते हो। तो ये थी हमारी आज की recipe छोटी सी। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करती हूँ आपको पसंद आई होगी और पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Okay, bye bye.